हेलो HSBT के सभी स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को कॉलेज स्टाफ के थ्रू या फिर अगर आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी बच्चे अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एग्जाम से रिलेटेड हो, आपके पेपर पैटर्न से रिलेटेड हो, आपके रिजल्ट से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी बच्चों तक आती है तो आप सभी स्टूडेंट मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा, जैसा अभी तक मैं रखता आया हूँ, आगे भी आप सभी बच्चों तक हंड्रेड परसेंट पहुँचाने की कोशिश करूँगा। और अभी की जो वीडियो है स्पेशली आपके PCA को लेके है, जो आने वाला जो आपका जून में जो पेपर है उसमें काफ़ी बच्चों के बीच में काफ़ी कन्फ्यूजन है, सर PCA कब से अप्लाई होगा, PCA चार्जेस क्या है, सर क्या PCA का डेट आ गया, लास्ट डेट क्या है, मर्सी वाले अप्लाई करेंगे या नहीं, इंप्रूवमेंट वाले बच्चे अप्लाई करेंगे नहीं, तो इस सबसे रिलेटेड मैंने आप लोगों के लिए वीडियो लाया है, तो इस वीडियो को कंप्लीटली वॉच कीजिएगा। और साथ साथ जो सिविल ब्रांच के स्टूडेंट है और अगर आपको फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर में किसी भी टॉपिक पे दिक्कत है तो लाइव क्लासेस रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर डला है, वहाँ आप लोग अपना जो भी सोल्यूशन सर क्लासेस कैसे ज्वाइन करनी है, क्या चार्जेस है, आप लोग वहाँ से पता कर सकते हो। तो पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ Haryana Polytechnic का सबसे पहली बात तो सर एग्जाम फॉर्म या PCA अप्लाई। देखो ये वीडियो लाने के पीछे दो रीजन है। पहला रीजन तो ये है जो काफ़ी सारे प्राइवेट कॉलेज वाले, काफ़ी सारे प्राइवेट कॉलेज वाले, मैं एक दो की बात नहीं करता, मेरे पास जो डाटा है उस डाटा के अकॉर्डिंग आप लोग मानिए कम से कम छः से सात, और मैं छः से सात कॉलेज का नाम लेना इसलिए सही नहीं समझता, फिर उनको भी लगेगा जो हाँ भाई हम ही को पॉइंट आउट किया जा रहा है, अब छः से सात का कैसे नाम ले लूँ। तो मेरा कहना यह है जो अभी तक HSBT के तरफ से आप लोग क्लियरली समझिए, अगर मेरे पे भरोसा है, अभी तक आप लोगों ने देखा सारे रियल में अपडेट देता हुआ आया हूँ, अभी तक के अपडेट, आज तक की डेट की मैं बात कर रहा हूं, अभी PCA का कोई भी नोटिफिकेशन HSBT के ना तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आया है और ना किसी कॉलेज को भेजा गया जो भाई स्टार्टिंग डेट क्या है और एंडिंग डेट क्या है, ठीक है। और अगर आप किसी कॉलेज में पढ़ रहे हो, क्योंकि देखो बेटा गवर्नमेंट कॉलेज वालों की तो हिम्मत है नहीं प्रिंसिपल साहब की जो वो ऐसा कोई नोटिस जारी कर दे जो भाई PCA का लास्ट डेट और एंडिंग डेट, आज की डेट के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूं, एक महीने बाद PCA आ जाए वो नहीं, लेकिन अभी की आज की वीडियो के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, अभी तक कोई भी डेट HSBT की तरफ से रिलीज नहीं किया गया है। लेकिन रही बात सर PCA कब से अप्लाई होगा, तो मैं आप लोगों को क्लियरली बता देना चाहता हूं जो आपका PCA जो है मई मंथ में स्टार्ट हो जाएगा और वो PCA लगभग लगभग पंद्रह जून तक चलने वाला है और पंद्रह जून के बाद फिर आपको पाँच से छः दिन का टाइम दिया जाएगा टू एक्स्ट्रा चार्जेस। अब मैं ये वीडियो लाने के पीछे एक तो रीजन सर ने बता दिया प्राइवेट कॉलेज, और साथ साथ आपको पहले ही बता दूं जो भी एक्स्ट्रा चार्जेस आपके कॉलेज वाले ले रहे हैं या किसी भी कॉलेज का आप स्टूडेंट हो, काफ़ी सारे मैंने कॉलेज के देखे, कोई नौ सौ मांग रहा है, कोई हज़ार रुपये कह रहा है, कोई बारह सौ, कोई सोलह सौ, कोई पंद्रह सौ, ये सब गलत है, आप इस बात को समझिए।
मैं किसी भी बच्चों को भड़का नहीं रहा हूं, क्योंकि बेटा आप ही लोगों ने मेरे तक अपडेट पहुंचाया जो सर हमारे कॉलेज वाले इतने एक्स्ट्रा चार्जेस ले रहे हैं। मेरे को सपना तो नहीं आता हाँ भाई इस कॉलेज वाले ने इतना क्या चार्जेस लिया है। तो अगर आप इसके खिलाफ बेटा जब तक खुद खड़े नहीं होइएगा, ये उम्मीद मत रखिए जो सामने वाला आपके साथ खड़ा मिलेगा, इस बात की हम। लेकिन एक बात इतना कहता हूं, हमेशा आप लोगों के साथ हूं। अगर आप लोग देखो कोई भी कह रहा है हाँ भाई एक्स्ट्रा चार्जेस PCA का मान लो हजार रुपये, तो आप उससे पूछिए सर हजार रुपये कब से हो गया, बोर्ड ने क्या नोटिफिकेशन डाला, कब HSBT के नोटिफिकेशन पे आया, पेरेंट्स को ले जाइए। अगर आपको पेरेंट्स कहते हैं हाँ भाई तुम्हारे पास क्या अपडेट है, तो आप मेरे से ले जाओ, मैं आपको नोटिफिकेशन देता हूं जो भाई PCA के चार्जेस छह सौ रुपया ही है पर सेमेस्टर। ये बात कर रहा हूं मैं जो स्टूडेंट हमारे क्या है रेगुलर बैच के। अब रही बात सर फर्स्ट ईयर सेमेस्टर का क्या है, तो बेटा उसके अलग चार्जेस है। लेकिन अगर आप थर्ड सेमेस्टर में हो या फिफ्थ में हो या आप कंपार्टमेंट अप्लाई करना चाहते हो तो छः सौ रुपया पर सेमेस्टर है। आपकी कंपार्टमेंट एक में आए या दो में आए, इससे कोई मतलब नहीं है। समझ गए कॉन्सेप्ट क्या कहना चाह रहा हूँ? तो मेरा कहना यह है, अगर इसके बावजूद कोई कॉलेज वाले नहीं मानते हैं तो आप उनसे रिक्वेस्ट कीजिए जो सर जब हम कॉलेज की फीस इतना पे कर रहे हैं तो भाई हमसे इतना PCA चार्जेस लेना ही नहीं चाहिए। और अगर आप लोग चाहते हो जो मैं आपके सपोर्ट में खड़ा रहूं हंड्रेड परसेंट हूं, लेकिन बेटा इसके लिए एक काम आपको करना होगा। बोलो सर क्या? जिस भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हो अगर वहां पे आपसे PCA के एक्स्ट्रा चार्जेस ले रहे हैं तो आप उनसे रियल रसीद मांगिए कॉलेज का। वैसे नहीं व्हाइट पेज पे लिख के दे दिया, ये नहीं, आप रियल रसीद और एक एप्लीकेशन मेरे पास लिख के भेज दो, सर मैं ये कॉलेज का स्टूडेंट हूं और मेरी गारंटी है आपको कोई फेल नहीं करेगा, आपका जैसा रिजल्ट रहे वैसा ही रहेगा, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूं। आप इस वीडियो को रिकॉर्ड कर लो, कह रहा हूं सेव करके रख लो, इसकी गारंटी मेरी है, कॉलेज वाला आपका कुछ नहीं उखाड़ सकते। अगर आपने एक मेरे को रसीद, दूसरा एक एप्लीकेशन, कॉलेज का नाम तो पता चल ही जाएगा रसीद से, उसके बाद आप देख लेना। अगर उसके बाद अगर ये कॉलेज वाले आपसे कभी भी लाइफ टाइम एक्स्ट्रा चार्जेस ले ले तो फिर आप मुझे बता दीजिएगा, उसके बाद की जो कार्रवाई है वो सिर्फ आपको अपडेट किया जाएगा, सिर्फ आपको बताया जाएगा बेटा कॉलेज वालों पे ऐसा हुआ है और आप जाके एक बार कॉलेज वालों से पता कर लो। और इसके बाद अगर आप चाहते हो ना सर हम रसीद भेजेंगे, ना सर हम आपके पास एप्लीकेशन देंगे, ना हम अपना नाम बताएंगे, ना हम कॉलेज का नाम बताएंगे, और हम डायरेक्ट बस फोन पे कह देते आप जाके कोई काम कर लो, बेटा ऐसा नहीं होता। जो ऑफिशियल चीजें होती है वो हमेशा रिटर्न में चाहिए। बोलते क्या, बोलने से तो कुछ भी हो जाए। अब तुम बोलते हो सर हमारे कॉलेज वाले चोर है, कैसे मान लूं भाई चोर है? पहले आप कुछ ऐसा दिखाओ तो जो मान लिया जाए हाँ भाई आपके कॉलेज वाले चोर है, फिर ना जाएंगे कंप्लेन करने। या ऐसे जाके बोल दूं हाँ भाई कॉलेज वाले चोर है, कॉलेज वाले चोर है, बोर्ड वाले पूछेंगे किसने बता दिया, बोलूंगा बच्चों ने। बच्चों को कहाँ किसने बताया, तो बोलूंगा बच्चों को कॉलेज वालों से लगता है। क्या प्रूफ है? अब मेरे पास कोई प्रूफ नहीं रहेगा, तो इतना बस दे दो, बाद बाकी का जो होगा मैं आप लोगों के लिए करूंगा। तो मेरा कहना यही है बेटा अभी तक कोई PCA का कोई भी कुछ डेट वेट नहीं आया है। अगर कोई कॉलेज वाले बिना मतलब कि आपको स्टार्टिंग डेट और एंडिंग डेट बता रहे हैं, PCA के चार्जेस छह सौ रुपये ही अब की बार भी होने वाला है। लेकिन जो फर्स्ट ईयर के बच्चे उनके लिए बेटा कुछ एक्स्ट्रा हो जाएगा। ईयर की बात कर रहा हूँ, सेमेस्टर वाली बात ही नहीं हो रही है, इसको लेकर मैं एक सेपरेट वीडियो आप लोगों के लिए लाऊंगा।
नेक्स्ट अपडेट है सर मैक्सिमम सब्जेक्ट। देखो बेटा, अगर आपके कॉलेज वाले अप्लाई करवा रहे हैं सेम चार्जेस में तो आप मैक्सिमम 12 सब्जेक्ट का पेपर एक बार में दे सकते हो। क्लियर है? अब जैसे मान लो कोई स्टूडेंट है जिसकी 8 में कंपार्टमेंट है और 4 रेगुलर है, तो बेटा आप लोग 12 सब्जेक्ट का ही पेपर दे पाओगे। अब मान लो कोई बच्चा है जिसकी 10 में कंपार्टमेंट है और 4 सब्जेक्ट है, तो बेटा आपको 2 सब्जेक्ट नेक्स्ट अटेम्प्ट देना होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब बात की जाए सर अप्लाई प्रोसेस क्या है। देखो बेटा अप्लाई प्रोसेस को लेके ना अब HSBT भी अपने आप को थोड़ा चेंज करने में लगा हुआ है। इसके पीछे दो रीजन है। पहला रीजन तो इनको ना स्टार्टिंग से मैं बताता आया हूँ, कॉलेज वाले चोर है, कॉलेज वाले गलत कर रहे, कॉलेज वाले गलत कर रहे, आप अपने सर्वर को ठीक कीजिए सेम एमडीयू की तरह, तो ये उस पर लगे हुए, लेकिन कुछ टाइम लग सकता है, हो सके आपके अगले साल से आपका PCA भी ऑनलाइन अप्लाई हो जाए। बट अभी आपके पास कोई भी ऐसा कुछ नहीं है जो आप खुद अप्लाई कर पाओगे, इसके लिए आपको कॉलेज वालों के पास ही जाके PCA अपना अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए आपसे एक्स्ट्रा चार्जेस ले रहे हैं। जिस दिन ये रूल बन जाए मैं आपको सिखा दूंगा कैसे PCA अप्लाई करना, घर बैठ के PCA अप्लाई करिएगा लास्ट डेट से 2 दिन पहले, कॉलेज वालों से कोई मतलब ही नहीं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन ये है सर लास्ट डेट क्या है। देखो बेटा ना स्टार्टिंग डेट आया और ना कोई लास्ट डेट है। आपको जब मैं वीडियो में बताऊं जो बेटा इस डेट से आपका स्टार्टिंग और लास्ट डेट है उसी दिन अप्लाई कीजिएगा, उससे पहले ये कुछ भी बोल रहे बोलने दो। अगर आप में जिक्र है, अगर आप इनके खिलाफ बोल सकते हो तो आप बोलिए, मैं आपके साथ खड़ा हूं। हरियाणा के अंदर किसी भी कॉलेज का आप स्टूडेंट हो, हम देख लेंगे जी, उसकी आप चिंता कतई ना किया करो। इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं। अगर आपको ये वीडियो सही लगे, कुछ कॉलेज वालों को गलत भी लग रहा होगा, ये हमारे खिलाफ क्यों बोलता है, तो मैं बोलता रहूंगा। इसलिए सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। मिलते हैं next video, next update, next pattern के साथ। जो भी अपडेट होगा मैं सभी बच्चों तक रखने की कोशिश करूंगा। Bye all of you.